Hey guys, welcome to the study with Mayank. मैं हूं आपका मयंक। हम लोगों की यहाँ पर उत्तर प्रदेश एक समग्र अध्ययन की सीरीज चल रही है जो कि आपकी यूपीपीसीएस सहित यूपी की सभी परीक्षाओं हेतु अति महत्वपूर्ण है। आज आपका इसी क्रम में लेक्चर नंबर 11 है। यहाँ पर हम उत्तर प्रदेश की वन संपदा के बारे में जानेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो, देखते हैं हमें क्या क्या डिस्कस करना है। यहाँ पर प्रदेश में वन, देखिए सबसे पहले तो हम लोग अपनी जो राष्ट्रीय वन नीति है, यानी पूरे भारत की जो वन नीति है उसके बारे में जान लेते हैं। तो राष्ट्रीय वन नीति 1988 की जो है, इसके अनुसार देश के कुल क्षेत्रफल के तैंतीस दशमलव तीन तीन परसेंट भाग पर वनों का विस्तार आवश्यक है। यानी पूरे भारत का जो संपूर्ण क्षेत्रफल है, संपूर्ण क्षेत्रफल का मतलब क्या, हंड्रेड परसेंट जो क्षेत्रफल है इसके तैंतीस परसेंट भाग पर वन होने चाहिए। यानी हमारे संपूर्ण क्षेत्रफल के एक बट्टे तीन भाग पर वनों का होना आवश्यक माना गया है। आपकी प्रदेश सरकार ने भी इसी नीति को फॉलो किया है, यानी इसी नीति का जो पैरामीटर है इसको फॉलो किया है। और आपकी प्रदेश सरकार की जो घोषित वन नीति है इसमें भी राज्य के संपूर्ण क्षेत्रफल के तैंतीस दशमलव तीन तीन परसेंट भाग को वनाच्छादित होना आवश्यक माना गया है। हालांकि आप लोग जानते हैं जनसंख्या के मामले में यूपी पूरे भारत में पहले स्थान पर आता है। तो ऑब्वियस सी बात है, जब जनसंख्या हमारे प्रदेश की सबसे ज़्यादा है तो हमारे यहाँ जो जब भूमि संसाधन है उस पर भी दबाव बहुत ज़्यादा होगा। जब भूमि संसाधन पर दबाव बहुत ज़्यादा होगा, यानी लोगों के लिए रहने के लिए भूमि की आवश्यकता ज़्यादा होगी, तो ऑब्वियस सी बात है कि हमारे यहाँ वन कवरेज घट जाएगा। तो यही कारण है कि यूपी में वन कवरेज जो है काफ़ी कम है। वर्तमान में जो आपकी India state forest report I S F R 2021 की रिपोर्ट है, ये आपकी लेटेस्ट रिपोर्ट है और अभी तक संभवतः ये किताबों में भी अपडेट होकर नहीं आई है, तो ये भी आप ध्यान रखें। तो इसके अनुसार प्रदेश के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल के केवल छह दशमलव एक पाँच परसेंट भाग पर वनाच्छादन है और तीन दशमलव जीरो आठ प्रतिशत भाग पर वृक्षादन है, अर्थात कुल नौ दशमलव दो तीन परसेंट भाग पर वन एवं वृक्षादन है। यानी आप समझ रहे हैं यहाँ पर thirty three point three three percent का लक्ष्य रखा है और अगर हम इस thirty three point three three percent का भी देखें तो इसका भी एक तिहाई नहीं हो रहा है, यहाँ पर काफी कम है। अब यहाँ पर कुछ चीजें अपने माइंड में कर क्लियर कर लीजिए। वनाच्छादन अलग होता है, वृक्षादन अलग होता है। वृक्षादन का मतलब क्या है, केवल और केवल जो वृक्ष लगे होते हैं, चाहे वो आपकी सड़कों के किनारे हों, खेतों की जो मुंडेर होती है, खेतों की जो जिसको आप मेंढ बोलते हैं उसके किनारे वृक्ष लगे हों, वो सब इसमें काउंट हो जाते हैं, वो आपके वृक्षादन में आ जाते हैं। और वन का मतलब क्या होता है, देखिए वन में एक से ज़्यादा प्रकार की प्रजातियां पाई जाती हैं, वहां पर कई प्रकार के जीव जंतु पाए जाते हैं, तो वो क्षेत्र आपका वन होता है। तो ऐसे क्षेत्र को राज्य जो है रिजर्व करता है, राज्य घोषित करता है कि ये फलाना क्षेत्र आपका वन क्षेत्र में आ जाएगा। जबकि आपकी खेतों में, आपकी सड़क के किनारे या फिर जो नगर पालिका है या गांव के किनारे जो भी है सामुदायिक भूमि, वहां पर जो वृक्ष लगे होते हैं वो सब वृक्षादन में काउंट होते हैं। तो यहाँ तक ये बात क्लियर हो गई होगी। यानी हमारे प्रदेश में छह दशमलव एक पाँच परसेंट भाग पर वनाच्छादन है और तीन दशमलव जीरो आठ प्रतिशत पर वृक्षादन है। कुल मिला लें तो नौ दशमलव दो तीन परसेंट भाग पर वन और वृक्षादन है। तो यहाँ तक बात आपको समझ में आ गई होगी।
सामान्य रूप से अगर प्रदेश में देखें तो प्रदेश में पाए जाने वाले वन जो हैं उष्णकटिबंधीय हैं, यानी आपको मैंने आपका विस्तार बताया था, हमारा जो प्रदेश है इसका हमने आपको अक्षांशीय विस्तार भी बताया, तेईस डिग्री बावन अंश है, यानी हम लोग लगभग कर्क रेखा के बगल में ही है, कर्क रेखा के थोड़े से ऊपर है। और ऊपर से आपको पता ही है कि यहाँ पर हमारी शिवालिक रेंज है, हिमालय की शिवालिक रेंज है, इस साइड में आपका थार डेजर्ट पड़ जाता है। तो इस वजह से हमारे यहाँ उपोष्णकटिबंध की जलवायु का प्रभाव ना होकर यहाँ पर उष्णकटिबंध वाली जलवायु का प्रभाव रहता है। लेकिन कुछ भागों, कुछ विशिष्टताओं के आधार पर इन्हें तीन भागों में विभाजित किया गया है, यानी जो आपके उष्णकटिबंधीय प्रदेश वाले वन है इनको तीन भागों में डिवाइड कर लिया गया है। इनमें एक आ जाती है उष्णकटिबंधीय नम पर्णपाती वन। देखिए ये जो नम पर्णपाती वन है ये प्रदेश के 100 से लेकर 150 सेंटीमीटर वर्षा वाले जो भाबर और तराई प्रदेश हैं, यानी ये वाली जो आपकी बेल्ट है, यानी ये वाली जो रीजन है शिवालिक से लगा हुआ, ये वाली बेल्ट है, यहाँ पर ये वन पाए जाते हैं जहां पर 100 से लेकर 150 सेंटीमीटर की वर्षा होती है। इसमें झाड़ियां, बांस के झुरमुट, आरोही पादप, बैंत, साल, बेर, गूलर, पलास, महुआ, सेमल, ढाक, अमला और जामुन के वृक्षों का यहाँ पर बाहुल्य होता है। अब इसके बाद आते हैं आपके उष्णकटिबंधीय शुष्क पर्णपाती। तो देखिए ये जो है ये राज्य के पूर्व हिस्से में, यानी इस वाले हिस्से में, मध्य में, यानी ये जो आपका रीजन है, मैं दिखा दे रहा हूं, ये जो पूरा आपका रीजन है ये वाला, इसमें आपका ये जो विस्तार पाया जाता है, इसमें जो वन पाए जाते हैं ये आपके जो है उष्णकटिबंधीय शुष्क पर्णपाती वन यहाँ पर पाए जाते हैं। तो ये राज्य के पूर्व, मध्य एवं पश्चिमी मैदानों में शुष्क पर्णपाती वनों का विस्तार मिलता है। और यहाँ के प्रमुख वृक्षों में साल है, पलास है, अमलतास है, बेल है, अंजीर, ये आदि यहाँ पर इसके प्रमुख वृक्ष होते हैं। इसके बाद आ जाती हैं उष्णकटिबंधीय कटीली झाड़ियां। तो आप लोग जानते हैं कटीली झाड़ियां वहां पर होती हैं जहां पर वर्षा बहुत कम होती है। तो राज्य का जो दक्षिणी भाग है, यानी आपका जो बुंदेलखंड का पठारी वाला रीजन है, ये वाला जो रीजन है जहां पर औसत वार्षिक वर्षा 50 से लेकर पचहत्तर सेंटीमीटर होती है, तो यहाँ पर कटीली झाड़ियों के वन पाए जाते हैं। और इन वनों में अकेसिया, कटीले लेगुमेस, यूफर्बियास, फुलाई, कत्था, कक्को, धामन, रेउन झा, थोर और नीम आदि के वृक्ष यहाँ पर पाए जाते हैं। अब देखिए आपके सामने जो मैं फैक्ट दे रहा हूं ये मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है और किसी भी एग्जाम में ये फैक्ट सबसे ज्यादा पूछे गए हैं। अगर हम बात करें यहाँ पर अपने प्रदेश में तो सर्वाधिक अति सघन वन क्षेत्रफल वाला जो जिला है हमारा वो लखीमपुर है, यानी कि वेरी डेंस फॉरेस्ट वाला जो जिला है तो ये हमारा लखीमपुर जिला है जिसमें सबसे सघन वन पाए जाते हैं। और इनका क्षेत्रफल भी मैंने दिया हुआ है। आपकी जो नवीनतम रिपोर्ट है I S F R की 2021 वाली, इस रिपोर्ट के अनुसार कितना है, आठ सौ चार दशमलव नौ एक वर्ग किलोमीटर में ये फैले हुए हैं। तो आपका लखीमपुर जिला अति सघन वन क्षेत्रफल वाला जिला है। सर्वाधिक खुले वन क्षेत्रफल यानी ओपन फॉरेस्ट वाला जो जिला है आपका ये सोनभद्र जिला है। यहाँ पर सर्वाधिक खुले वन क्षेत्रफल वाला ये जिला है, यहाँ पर सर्वाधिक खुले वन पाए जाते हैं, ओपन फॉरेस्ट पाए जाते हैं। और इनका क्षेत्रफल कितना है, लगभग तेरह सौ सत्तावन दशमलव आठ वन वर्ग किलोमीटर में ये पाए जाते हैं।
अगर हम सर्वाधिक वन क्षेत्रफल वाले जिले की बात करें, यानी कि हमारे प्रदेश के किस जिले में सबसे ज्यादा वन पाए जाते हैं, सबसे ज्यादा वन क्षेत्रफल वाला जिला कौन सा है, तो आपका सोनभद्र जिला है जिसमें सबसे ज्यादा वन पाए जाते हैं। आई होप आपके माइंड में चीजें क्लियर हो गई होंगी। यहाँ पर अति सघन वन की बात हो रही है, यानी बहुत ज्यादा जो पास पास जिनमें पेड़ होते हैं उन वनों की बात हो रही है। तो अति सघन वन वाला जो क्षेत्रफल वाला जिला है हमारा लखीमपुर खीरी है। खुले वन का मतलब क्या होता है, जहां पर वृक्ष थोड़ी दूरी पर हो, यानी उनके बीच में गैप हो। अति सघन का मतलब होता है इतने सघन हो कि जो सूर्य का प्रकाश है वो धरातल तक ना आ पाए, तो अति सघन वो माने जाते हैं। खुले का मतलब क्या होता है कि सूर्य का प्रकाश नीचे तक, धरातल तक, उनकी जो नीचे को जो जड़ है वहां तक जड़ तक पहुंच रहा हो तो वो खुले वन में आ जाते हैं। अगर सर्वाधिक वन क्षेत्रफल वाला जिला की बात करें तो आपका सोनभद्र है, क्योंकि आपके प्रदेश में सबसे ज्यादा वन क्षेत्रफल इसी के पास है। चौबीस सौ छत्तीस दशमलव सात पांच वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल ये रखता है। सर्वाधिक वन क्षेत्रफल वाले चार जिले, तो चार जिले में आपका सोनभद्र पहले नंबर पर आ जाता है, उसके बाद लखीमपुर खीरी है, फिर आपका मिर्जापुर है। देखिए मिर्जापुर मैं यहाँ पर कर दे रहा हूँ, ये वाला आपका जो है मिर्जापुर है, ठीक है, ये सोनभद्र होगा, ये आपका लखीमपुर खीरी है, ये मिर्जापुर है, और आपका इधर हो गया पीलीभीत। पीलीभीत आपका इसी लगा हुआ है बरेली और लखीमपुर से लगा हुआ है, ये वाला पीलीभीत है। तो ये चार जिले जो हैं जिनका क्रम आप देख रहे हैं, तो ये सर्वाधिक वन क्षेत्रफल वाले चार जिले हैं। प्रदेश में सबसे कम वन क्षेत्रफल वाला जिला जो है आपका भदोही है। भदोही में तीन दशमलव सात एक वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल वन फैले हुए हैं। देखिए ये आपका रहा भदोही डिस्ट्रिक्ट, आप देख पा रहे हैं भदोही डिस्ट्रिक्ट जो है कालीन निर्माण के लिए फेमस है, यानी इधर आपका प्रयागराज है, मिर्जापुर है, इधर वाराणसी है, उधर जौनपुर, इन चार जिलों से घिरा हुआ जो आपका बीच में जिला है आप देख रहे हैं ये भदोही है आपका, ठीक है। तो सबसे कम वन क्षेत्रफल वाले हमारे चार जिले कौन कौन से हैं, एक तो आपका भदोही हो गया, इसके बाद आपका आ जाता है मऊ, यानी जो आपका मऊ जिला है ये सेकंड नंबर पर आ जाएगा, फिर आपका मैनपुरी आ जाएगा। देखिए मैनपुरी आपका ये है, और आपका मऊ डिस्ट्रिक्ट जो है वो भी मैं दिखा दे रहा हूं। देखिए मऊ, ये रहा आपका मऊ, आजमगढ़, आजमगढ़ और बलिया के बीच में देवरिया है, इधर नीचे नीचे गाजीपुर है, ये आपका मऊ डिस्ट्रिक्ट है, इधर मैनपुरी है, और फिर आपका आ जाता है संत कबीर नगर। तो देखिए ये जो छोटा सा जिला आप दिख रहे हैं, बस्ती के बगल में, बस्ती ऊपर सिद्धार्थनगर है, इधर गोरखपुर है, नीचे आजमगढ़ है, अंबेडकर नगर है, ये देखिए ये जिला जो है आपका ये संत कबीर नगर है। तो पहले नंबर पर भदोही है सबसे कम वन क्षेत्रफल में, उसके बाद मऊ आ जाता है, फिर आपका मैनपुरी है, फिर आपका संत कबीर नगर है। अगर हम परसेंटेज के रूप में देखें, परसेंटेज का मतलब जानना है आप कि जो आपका जिले का जितना एरिया है उसके अकॉर्डिंग देखें तो सबसे ज्यादा वनों का एरिया रखने वाला, प्रतिशत रखने वाला जो जिला है आपका सोनभद्र है। इस सर्वाधिक वन प्रतिशत वाला जो जिला है सोनभद्र है। इस सोनभद्र में इसकी जो जितना भी क्षेत्रफल है उसके हंड्रेड परसेंट में से पैंतीस दशमलव दो दो नाइन परसेंट भाग पर वन आच्छादित हैं। सबसे कम वन प्रतिशत वाला जिला आपका कौन सा है, ये आपका भदोही है, ठीक है, यानी कि परसेंटेज में बात हो रही है यहाँ पर। सर्वाधिक वन प्रतिशत वाला जिला आपका सोनभद्र है और सबसे कम वाला यहाँ पर कौन सा है, ये भदोही है। तो यानी आपको याद करने में आसानी होगी, चाहे वैसे याद कर लो या ऐसे याद कर लो, दोनों आपके सेम जिले हैं, परिवर्तित नहीं हुए हैं। तो यहाँ पर कितना है, यहाँ पर आपका सोनभद्र में उसके संपूर्ण क्षेत्रफल का पैंतीस दशमलव दो नाइन पर वनाच्छादित है और भदोही में आपका कितना है, दशमलव तीन सात परसेंट है। तो आपके मन में ये चीज़ें क्लियर हो गई होंगी।
अब आपके प्रदेश के वनों का प्रशासनिक विभाजन है। तो प्रशासनिक दृष्टि से राज्य के संपूर्ण वन क्षेत्र को छह वर्गों में डिवाइड किया गया है। सबसे पहले आ जाते हैं आपके आरक्षित वन। ऐसे वनों में पर्यावरणीय भूमि संरक्षण तथा वन्यजीव संरक्षण संबंधी संवेदनशीलता के कारण संग्रहण, कटाई, पशु चराई क्रियाएं पूर्णतः प्रतिबंधित होती हैं। संग्रहण का मतलब क्या होता है कि आपने देखा हो लकड़ी बीनने वाले होते हैं या फिर वनों के जो उत्पाद हैं वो बीनने वाले, इकट्ठा करने वाले लोग होते हैं, वो इनमें एंटर नहीं कर सकते हैं आरक्षित क्षेत्र में। तो ये बात यहाँ पर बताई गई है, यानी ये सब क्रियाएं जो हैं ये प्रतिबंधित होती हैं। इसके बाद आ जाते हैं आपके संरक्षित वन। देखिए, संरक्षित वन भी सरकारी नियंत्रण में रखे जाते हैं, लेकिन इनमें थोड़ा ढील दे दी जाती है। इनमें स्थानीय निवासियों को पशु चराने तथा लकड़ी काटने पर प्रतिबंध नहीं होता है। तीसरे प्रकार के जो वन आ जाते हैं ये आपके आ जाते हैं अवर्गीकृत वन। तो ऐसे वन जिनका अभी वर्गीकरण नहीं किया गया है अवर्गीकृत वन कहलाते हैं, और इन वनों में भी स्थानीय लोगों को लकड़ी काटने तथा पशु चराने की सुविधा रहती है। इसके बाद आपके आ जाते हैं राजकीय वन, यानी ऐसे वन जो पूर्ण रूपेण राजकीय संरक्षण और नियंत्रण में रखे जाते हैं उन्हें राजकीय वन कहा जाता है। सामुदायिक वन, जैसा कि नाम से ही मालूम है समुदाय के लिए है, तो ऐसे वन जो पूर्णतः स्थानीय निकायों यथा जिला परिषदों, नगर निगमों, नगर पालिकाओं या नगर पंचायतों के नियंत्रण में होते हैं, ये सामुदायिक वन कहलाते हैं। और सामुदायिक वन का मतलब क्या है कि सब समुदाय के सभी लोगों का इन पर हक होता है। इसके बाद आ जाते हैं निजी वन। निजी वन का मतलब क्या है, किसी की प्राइवेट प्रॉपर्टी पर जो वन है वो निजी वन है, तो व्यक्तिगत अधिकार वाले वनों को निजी वन कहा जाता है। अब आपका है वनों के उत्पाद। देखिए, ये जो टॉपिक मैंने डाला है इसके डालने का रीजन ये है क्योंकि आपकी यूपी की परीक्षाओं में कई बार इस तरह से प्रश्न पूछ लिए गए हैं कि कत्था किस वृक्ष से बनाया जाता है, तेंदू पत्ते की जो पत्तियां होती हैं उनसे क्या बनाया जाता है, तो आपको पता होना चाहिए क्योंकि इन वृक्षों से संबंधित, इन वृक्षों के उत्पादों के लिए सरकार ने स्कीम भी चलाई है, इसलिए हमें यहाँ पर जो वनों के उत्पाद हैं वो भी पता होना चाहिए कि हमारे प्रदेश में कौन-कौन से वनों से क्या-क्या उत्पाद प्राप्त होते हैं। तो खैर वृक्ष से कत्था बनाया जाता है। कत्था का मतलब आप जानते हैं जो पान में लगाया जाता है कत्था, वही कत्था हो रहा है यहाँ पर। तेंदू पत्ते से आपकी बीड़ियां बनाई जाती हैं। सेमल, अर्जुन और गुरेल वृक्ष से माचिस की तीली और डिब्बी बनाई जाती है। साखू, पलास और महुए के पत्ते से पत्तल और दोने बनाए जाते हैं, वही दावत वाले पत्तल दोने तो ये बनाए जाते हैं। बैंत पौधे से कुर्सी, मेज व छड़ी आदि बनाए जाते हैं। हरड़ व बहेड़ा पौधे से, हरड़ और बहेड़ा क्या है, औषधीय पौधे हैं, तो इनसे औषधियां बनाई जाती हैं। लाख से चूड़ियां और खिलौने बनाए जाते हैं। चीड़ वृक्ष से तारपीन तेल और विरोजा, यानी इसका जो बीज होता है उसका भी इस्तेमाल होता है, तो तारपीन तेल और विरोजा ये प्राप्त होते हैं। जड़ी बूटी एकत्रीकरण कार्यक्रम हमारे प्रदेश सरकार ने चलाया है, तो प्रदेश के ललितपुर, झांसी, महोबा, चित्रकूट, सोनभद्र, मिर्जापुर और चंदौली जिलों में पाई जाने वाली मुख्य जड़ी बूटियों का संग्रह राज्य वन निगम द्वारा निर्बल वर्ग के लोगों, यानी खास करके शेड्यूल्ड कास्ट और शेड्यूल्ड ट्राइब द्वारा एक सुनिश्चित पारिश्रमिक पर करवाया जाता है। और लगभग इस पर इन रीजन्स के, यानी जो जो जिले यहाँ पर दिए हुए हैं, इनके लगभग पाँच हजार परिवारों को इससे रोजगार भी मिल रहा है। तो ये बात हम नहीं बोल रहे हैं, ये बात आपका राज्य वन निगम बता रहा है कि लगभग इस इन जिलों के पाँच हजार परिवारों को उनको रोजगार भी मिल रहा है इस कार्यक्रम से।
अब है आपका तेंदू पत्ता संग्रहण तथा निस्तारण। तो उन्नीस सौ तिरासी से तेंदू पत्ते का संग्रहण राज्य वन निगम द्वारा निर्बल वर्ग के लोगों द्वारा सुनिश्चित पारिश्रमिक पर कराया जाता था, लेकिन सन 2010 में प्रदेश सरकार ने इसमें परिवर्तन कर दिया। तो सन 2010 से सरकार ने पूर्व नियम में संशोधन करते हुए तेंदू पत्ता से प्राप्त शुद्ध आय का 50% मजदूरों को देने का निर्णय लिया है। यानी पहले क्या था, पहले यहाँ पर वही मजदूरी पर करवाया जाता था काम, लेकिन अब ये कह दिया प्रदेश सरकार ने कि तेंदू पत्ते से जो भी आमदनी होगा उसका 50% इन परिवारों को दे दिया जाएगा जो इस काम में संलग्न है, यानी इन मजदूरों को दे दिया जाएगा जो इस काम में संलग्न है। तो खासकर तेंदू पत्ता संग्रहण और निस्तारण कहाँ पर होता है? मिर्जापुर में होता है, सोनभद्र में, वाराणसी, महाराजगंज, प्रयागराज, बांदा, हमीरपुर, झांसी तथा ललितपुर आदि जनपदों में तेंदू पत्ता मिलता है। अब हम प्रदेश के वन विकास कार्यक्रम और इनसे संबंधित योजनाओं को देखेंगे। तो आपका पहला है वन महोत्सव। केंद्र सरकार द्वारा घोषित उन्नीस सौ बावन के वन नीति के तहत उन्नीस सौ बावन से देश में तथा आपके उत्तर प्रदेश में वन महोत्सव मनाया जाता है। और इसका मूल थीम क्या है? इसका मूल थीम है वृक्ष का अर्थ जल है, जल का अर्थ रोटी है और रोटी ही जीवन है। ये इसका मूल थीम है। कब से मनाया जा रहा है वन महोत्सव? उन्नीस सौ बावन से लगातार ये मनाया जा रहा है। सामाजिक वानिकी, देखिए ये भी एक कार्यक्रम है। सामाजिक वानिकी समाज के लिए, समाज के द्वारा समाज की भूमि पर वनीकरण है, यानी किसके लिए? समाज के लिए है, समाज के द्वारा है और समाज की भूमि पर ये वनीकरण है। और ये सामाजिक वानिकी का सबसे पहले उपयोग उन्नीस सौ छिहत्तर में किया गया था, नाइनटीन सेवेंटी सिक्स में इसका उपयोग प्रयोग किया गया था। राष्ट्रीय कृषि आयोग की पहल और विश्व बैंक की सहायता से राज्य में उन्नीस सौ उनासी अस्सी में सामाजिक वानिकी योजना शुरू किया गया और इसके निम्न उद्देश्य थे। कौन कौन से उद्देश्य थे वो भी आप देख लीजिए। यानी अगर आपसे पूछा जाए प्रदेश में सामाजिक वानिकी कार्यक्रम कब से स्टार्ट हुआ है तो आप बता देंगे उन्नीस सौ उनासी अस्सी से ये स्टार्ट हुआ है। हरियाली के क्षेत्र में विस्तार करना, इसके अलावा जलाऊ लकड़ी हेतु यूकेलिप्टस तथा चारा हेतु सू बबूल का उत्पादन करना, कागज एवं लुगदी के लिए सहजन तथा रेयन और माचिस उद्योग के लिए अर्जुन के वृक्षों को लगाना, सिल्क के लिए सहतूत तथा तेल के लिए कांगी एवं चर्म उद्योग के लिए बबूल के वृक्षों का रोपण करना, भूमि संरक्षण में सहायता करना। तो ये कुछ इसके यहाँ पर उद्देश्य रखे गए थे। अब देखिए यहाँ पर नोट लिखा हुआ है और नोट में बात बताई गई है, इस योजना के अंतर्गत शामिल वृक्षों में से जो आपका यूकेलिप्टस है ये भूमिगत जल और मृदा उर्वरता की दृष्टि से बहुत हानिकारक प्रभाव डालने वाला है और इसे जो है पारिस्थितिकी आतंकवादी भी कहा जाने लगा है। आपने देखा होगा कि प्रदेश सरकार यूकेलिप्टस को लगाने के लिए प्रोत्साहन नहीं देती है, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा क्या करता है, ये आपका भूमिगत जल का बहुत ज़्यादा दोहन करता है और जो आसपास की भूमि होती है उसकी उर्वरता को नष्ट करता है। इस वजह से इसे पारिस्थितिकी आतंकवादी की संज्ञा दी गई है। तो आपसे अगर पूछा जाए किस निम्न में से किस वृक्ष को पारिस्थितिकी आतंकवादी की संज्ञा दी गई है तो आप बता देंगे यूकेलिप्टस के वृक्ष को दी गई है।
अब अगली जो परियोजना है ये है आपकी उत्तर प्रदेश वानिकी परियोजना। तो प्रदेश में विश्व बैंक की सहायता से उत्तर प्रदेश वानिकी परियोजना 19 मार्च उन्नीस सौ अट्ठानवे में शुरू की गई है और इस योजना के तहत इको डेवलपमेंट के अंतर्गत दुधवा राष्ट्रीय उद्यान, राष्ट्रीय चंबल वन्यजीव विहार के समीपस्थ 40 गांवों में पहली बार सहभागिता के आधार पर माइक्रो प्लान तैयार करके ग्राम इको डेवलपमेंट समितियों के द्वारा क्रियान्वयन आरंभ किया गया है। यानी कौन कौन से क्षेत्र हैं? दुधवा राष्ट्रीय उद्यान वाला और राष्ट्रीय चंबल वन्यजीव विहार के जो समीपस्थ 40 गांव हैं, यहाँ पर पब्लिक की जो कह सकते हैं पब्लिक का यहाँ पर सहभागिता करवाकर और एक माइक्रो प्लान तैयार किया गया है और इको डेवलपमेंट समितियों के द्वारा उनका क्रियान्वयन किया जा रहा है। ये बात यहाँ पर बताई गई है। स्टार्ट कब से हुआ है? 19 मार्च उन्नीस सौ अट्ठानवे से परियोजना स्टार्ट हुई है। किसके सहयोग से? विश्व बैंक के सहयोग से स्टार्ट हुई है। अब है आपका सहभागी वन प्रबंधन। तो ये जो है आपके जापान सरकार के सहयोग से है। जापान सरकार के सहयोग से जुलाई 2010 से प्रदेश के तराई, विंध्य तथा बुंदेलखंड के 16 जिलों में, देखिए कहाँ कहाँ पर, ये आपका बुंदेलखंड रीजन है और ये आपका जो है तराई रीजन है। तो प्रदेश के तराई, विंध्य तथा बुंदेलखंड के 16 जिलों के अंतर्गत आने वाले 20 वन प्रभागों में उत्तर प्रदेश सहभागी वन प्रबंधन एवं निर्धनता उन्मूलन परियोजना चलाई जा रही है और इस परियोजना के तहत सोनभद्र के बेलहत्ती ग्राम को प्रदेश का पहला ग्राम वन घोषित किया गया है। देखिए ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये कई परीक्षाओं में पूछा गया है प्रदेश की कि आपके प्रदेश के किस जिले के किस गांव को ग्राम वन घोषित किया गया है, तो आप बता देंगे सोनभद्र जिले के बेलहत्ती ग्राम को प्रदेश का पहला ग्राम वन घोषित किया गया है, ये आप बता देंगे। और किस योजना के तहत किया गया है? ये किया गया सहभागी वन प्रबंधन योजना के तहत, जो कि सन 2010 में जापान सरकार के सहयोग से चलाई गई थी। अब आ जाती है आपकी समग्र वन विकास योजना। तो समग्र वन विकास योजना के तहत कई सारे कार्यक्रम इसमें चलाए जा रहे हैं, जैसे औद्योगिक एवं पल्पवुड वृक्षारोपण, ईंधन के लिए वृक्षारोपण, सड़कों के किनारे वृक्षारोपण और बीहड़ों का वनीकरण और रामगंगा घाटी क्षेत्र योजना, ये कुछ इसके तहत कार्यक्रम चलाए जा रहे हैं। अब है आपका ऑपरेशन ग्रीन योजना। तो देखिए ऑपरेशन ग्रीन योजना जो, जो है ये उत्तर प्रदेश में वृक्षारोपण और वृद्धि करने के लिए 1 जुलाई सन 2001 से ऑपरेशन ग्रीन योजना शुरू की गई थी और इस योजना में जन सामान्य, विभिन्न सरकारी विभाग, विद्यालयों तथा निजी संस्थाओं के सहयोग से वृक्षारोपण कार्य इसमें कराया गया है। ग्यारहवीं जो आपकी पंचवर्षीय योजना आई है, यानी पूरे भारत की जो ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना है, इसके तहत वर्ष 2007-8 से राज्य में हरितिमा विस्तार और चेतना केंद्रों या वन पार्कों के अपग्रेडेशन हेतु पुनः ऑपरेशन ग्रीन को शुरू किया गया है। यानी सन 2001 में स्टार्ट किया गया था, कुछ समय के बाद ही बंद कर दिया गया। लेकिन जब आपकी ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना आई तो उस ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना में इसको अपग्रेड करते हुए फिर से स्टार्ट कर दिया गया है। ये बात यहाँ पर बताई गई है। अगली योजना है आपकी वृक्षारोपण विस्तार योजना। तो प्रदेश के 48 जिलों में यह योजना सन 2007-8 से चलाई गई है और इसके तहत ग्राम समाज, वन विभाग और पटरी के किनारे की भूमि पर वृक्षारोपण कराया गया है।
अगली योजना जो है ये है वृक्ष बंधु पुरस्कार योजना। देखिए, वृक्ष बंधु पुरस्कार योजना जो है ये सन दो हज़ार सात आठ से ये भी चलाई जा रही है और इसमें वृक्षारोपण और वन्यजीव संरक्षण को बढ़ावा देने के लिए नागरिकों या संस्थाओं को पुरस्कृत किया जाता है। अब है आपकी वीर अब्दुल हमीद वन एवं वन्यजीव एवं पर्यावरण संरक्षण पुरस्कार योजना। तो यह योजना वृक्षारोपण बढ़ाने, वन्य जीवों तथा पर्यावरण संरक्षण के क्षेत्र में कार्य करने वाले व्यक्तियों या संगठनों को पुरस्कृत करने हेतु यह योजना सन दो हज़ार बारह तेरह से चलाई जा रही है और इसके तहत प्रत्येक वर्ष किसी एक चयनित व्यक्ति को एक लाख रुपए या किसी एक चयनित संगठन को दो लाख रुपए के पुरस्कार और स्मृति चिन्ह अलग अलग दिए जाते हैं। ये बात यहाँ पर बताई गई है। तो सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि ये कब से स्टार्ट हुई है, सन दो हज़ार बारह तेरह से स्टार्ट की गई है। अगली योजना है आपकी टोटल फॉरेस्ट कवर योजना। तो राज्य के मैनपुरी, आगरा, मथुरा, फिरोजाबाद, बदायूं, रामपुर, कन्नौज, इटावा, लखनऊ, उन्नाव, अयोध्या, आजमगढ़, ललितपुर, चित्रकूट आदि चौदह जिलों को पूर्ण रूप से हरा भरा बनाने के लिए यह योजना सन दो हज़ार चौदह पंद्रह से यह योजना चलाई जा रही है। अब है आपकी हरित पट्टी विकास योजना। तो प्रदेश में पर्यावरण सुधार हेतु यह योजना सन दो हज़ार बारह तेरह से चलाई जा रही है और इस योजना के तहत सार्वजनिक स्थलों पर शीशम, अमलतास, गुलमोहर, सीरस यानी छायादार वृक्ष, आम, चितवन, पीपल, पाकड़, कचनार, इमली, बेल, महुआ, बरगद, कंजी आदि के पेड़ लगाए जाते हैं। तो सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, यहाँ पर डेट है, यानी कौन सी ईयर से चलाई जा रही है, सन दो हज़ार बारह तेरह से ये परियोजना चलाई जा रही है। अगली है आपकी वृक्ष प्रतिपालक एवं वृक्ष मित्र योजना। तो ग्रामों शहरों में वृक्षारोपण को बढ़ावा देने के लिए योजना चलाई जा रही है और इस योजना के तहत किसी अवकाश प्राप्त शिक्षक या अन्य कर्मचारी या किसी अन्य व्यक्ति को जो पेड़ पौधों में रुचि रखता हो, इसको ग्राम मोहल्ला स्तर पर प्रतिपालक और रेंज स्तर पर वृक्ष मित्र चुना जाता है। तो ये आपकी योजना है। तो प्रतिपालक और वृक्ष मित्र अपने अपने स्तर पर वृक्षारोपण को प्रोत्साहित करने, नई योजनाएं बनाने, वृक्षों की देखरेख करने और विभाग को तरह तरह की सूचनाएं और परामर्श देने का ये कार्य करते हैं। तो इसके लिए ये योजना चलाई जा रही है वृक्ष प्रतिपालक एवं वृक्ष मित्र योजना। तो ये था हमारा आज का वीडियो। आई होप आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। आप लोग इस वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching. जय हिंद।